Okay, hi everyone, again welcome to testbook super coaching platform. Welcome है आप सभी एस्पिरेंट का इस बेहतरीन से प्लेटफॉर्म के ऊपर। आज के इस स्पेसिफिक सेशन के अंदर हम बात करने वाले हैं कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री के फोर मार्क कॉन्सेप्ट और इसका एपिसोड नंबर वन है आपका आज। और ये क्वेश्चंस, ये कॉन्सेप्ट आपको रिपीटली एग्जामिनेशन में बनाए जा रहे हैं। तो कॉन्सेप्ट क्या है थोड़ा समझ लेते हैं। कॉन्सेप्ट है आपका diatomic terms, atomic terms versus diatomic terms, atomic terms versus diatomic terms, ये हमेशा आपको पूछा जाता है। Atomic term symbol and diatomic term symbol selections rule, selections rules, selections rule of atomic term symbol और डायटमिक टर्म सिंबल्स, ये आपको पूछा जा रहा है। और लेटेस्टली भी ये क्वेश्चंस बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं, चाहे आप CSIR NET दिसंबर की प्रिपरेशन कर रहे हो, सेट की प्रिपरेशन कर रहे हो या गेट 25 की प्रिपरेशन कर रहे हो, सभी में आपको ये काम में आने वाला है। ठीक है, तो चलिए नो डाउट यहाँ पे ऑब्वियसली एक छोटे से थॉट के साथ स्टार्ट करते हैं। Exam are not about who is the best but about who can handle the pressure of best, है ना। एग्जाम के प्रेशर को कौन झेल सकता है उसलिए एग्जाम होता है, है ना। कौन बेस्ट है ये देखने के लिए नहीं। ठीक है, तो ध्यान में रखिए प्रेशर को जो झेल लेता है वो क्वालिफाइड होकर आगे निकल जाता है। तो आपको ऐसे ही करना है, ठीक है, आपको अपने जब भी एग्जाम के अंदर बैठो तो अपने प्रेशर्स को झेलना है आपको, आप खुद ब खुद बेस्ट बन जाओगे। ठीक है, अब दो चीज़ें हैं यहाँ पे डायटमिक टर्म्स, मैंने आपको बोला कि selection rule of term symbol है ना, selection rule of term symbol, selections rules of term symbol, term symbol के सिलेक्शंस रूल को समझते हैं। ठीक है, और दो टाइप के होते हैं, एक मैंने बोला एटॉमिक टर्म्स एक अलग है जहाँ पे एटॉमिक टर्म्स की बात होती है, और एक डायटमिक टर्म्स। ठीक है, तो atomic terms, atomic term symbol selections rule और डायटमिक, थोड़ा सा डिफरेंस है, बस छोटा सा डिफरेंस वो मुझे बताना था, है ना, छोटा डिफरेंस, बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कभी कभी, इसलिए हमने इसको डिफरेंस के हिसाब से करा है। ठीक है, diatomic term symbol selections rule, Selection rule, ठीक है। तो चाहे एटॉमिक टर्म सिंबल्स में, एटॉमिक टर्म्स में कौन आ जाते हैं, जैसे कि आपके three P two three D है ना, ये आपके एटॉमिक टर्म्स के अंदर आ गए। This is called the atomic terms, है ना। Three S two three P, this is called as the atomic terms, atomic term transitions. Diatomic transitions की अगर बात करें, sigma one sigma gerade positive to one pi ungerade, ungerade, ठीक है। For example one pi ungerade to one delta gerade, ठीक है। This is called as the diatomic terms. तो ये अलाउड है, फॉरबिडन है, जो ट्रांजिशंस यहाँ पे दिखा रहे हैं उसे हम सिलेक्शंस रूल से बताते हैं, सिलेक्शन रूल। तो इनके थोड़ा सा डिफरेंस है दोनों सिलेक्शन रूल के बीच में डिफरेंस। पहला देखिए, यहाँ को समझ लीजिए, ठीक है, पहले वाले को एटॉमिक टर्म्स को समझिए। एटॉमिक टर्म्स में पहला है spin multiplicity must be same, spin multiplicity must be same होनी चाहिए, spin multiplicity must be same. Second है delta L is equal to plus minus one होना चाहिए, delta L is equal to plus minus one, ठीक है। Third point is the gerade to ungerade, ungerade to gerade होना चाहिए, ठीक है। And fourth point delta J is equal to plus minus one. तो अगर कोई भी ट्रांजिशंस ये चार कंडीशंस को फॉलो करता है वो अलाउड होते हैं। अगर कोई भी एटॉमिक ट्रांजिशंस ये चार कंडीशंस को फॉलो करता है तो वो अलाउड हो जाते हैं, ठीक है। डायटोमिक टर्म्स के अंदर पहला आता है spin multiplicity must be same, ये सेम आ गया है, ठीक है। Spin multiplicity must be same, spin multiplicity must be same, ठीक है। Second point delta L is equal to zero और प्लस माइनस वन। डायटोमिक टर्म्स में जीरो और प्लस माइनस वन आता है और एटॉमिक टर्म्स में प्लस माइनस वन ओनली। तो यहाँ पे delta L is equal to zero और plus minus one, that is very important, right. और थर्ड आ जाता है यहाँ पे, थर्ड पॉइंट इज दी कि gerade to ungerade, ungerade to gerade, this one is the allowed, this one is the allowed, ठीक है। एंड फोर्थ पॉइंट यहाँ पे लिख देता हूँ, fourth point is the symmetries. Symmetries positive से पॉजिटिव सिमेट्री अलाउड होती है, निगेटिव से निगेटिव सिमेट्री अलाउड होती है। तो ये चार कंडीशन अगर कोई फॉलो करता है तो वो अलाउड होता है, अलाउड होते हैं, ठीक है। ये चार कंडीशन अगर कोई फॉलो कर रहा है तो वो अलाउड होता है, अलाउड, जैसे मैं यहीं पर समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मल्टीप्लिसिटी सेम है, ठीक है, इसके लिए L is equal to one आता है और इसके लिए L is equal to two आता है, तो two minus one delta L is equal to plus minus one आ गया, यानी ये फॉलो कर रहा है, ठीक है। P जो होते हैं वो अनजिरेट होते हैं, D जो होते हैं वो जिरेट होते हैं, तो अनजिरेट टू जिरेट जा रहा है, इसका मतलब ये अलाउड ट्रांजिशन है। मल्टीप्लिसिटी सेम है, L is equal to यहाँ पे जीरो आ जाएगा और L is equal to यहाँ पे वन आ जाएगा, तो one minus zero delta L is equal to plus minus one, plus minus one, ठीक है। S जो होते हैं वो जिरेट होते हैं, P जो होते हैं अनजिरेट टू जिरेट टू अनजिरेट, यानी ये भी अलाउड हो गया है। तो ये दोनों भी ट्रांजिशंस अलाउड है according to the diatomic terms, diatomic terms, hopefully understand, बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे देखिए डायटमिक टर्म्स की बात करेंगे, ये एटॉमिक टर्म्स हो गए, diatomic multiplicity same, multiplicity same है, समझ में आ रहा है, मल्टीप्लिसिटी सेम हो गई है, ठीक है। यहाँ पे सिग्मा कब आता है, जिरेट टू अनजिरेट आ रहा है, ये भी आपका सही है। यहाँ पे L is equal to आते हैं जीरो और यहाँ पे L is equal to आते हैं वन, ठीक है। पाई के लिए वन आता है L और सिग्मा के लिए जीरो आता है, है ना, और डेल्टा के लिए टू आ जाता है, ठीक। तो L is equal to zero the sigma, L is equal to one तो पाई, तो one minus zero delta L is equal to plus minus one. चलो ये आ गया भाई, zero plus minus one, zero भी आया तो चलेगा, प्लस माइनस वन आया तो भी चलेगा, ठीक है। ये तो सारी कंडीशन को फॉलो कर रहा है, ठीक है। सिमेट्री पाई के अंदर सिमेट्री is not applicable, इसलिए यहाँ पे सिमेट्री वाला ऑप्शन देखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे कोई पॉजिटिव निगेटिव नहीं है, तो उसको देखने की जरूरत नहीं है। तो अब बाकी सारी कंडीशन को फॉलो कर रहा है, that's for this one is allowed, ठीक है। यहाँ पे देखिए वन मल्टीप्लिसिटी सेम है, मल्टीप्लिसिटी सेम है, ठीक है। इसकी एल वैल्यू आती है वन और डेल्टा की एल वैल्यू आती है टू, तो two minus one delta L is equal to plus minus one आ गया, ठीक है। अनजिरेट टू जिरेट आ रहा है, ये भी अलाउड है, यानी तीनों कंडीशन को फॉलो कर रहा है, that's why this one is the allowed. तो अगर इसमें से कंडीशन, अब यहाँ पे सिमेट्री नहीं दी है आपको, पॉजिटिव निगेटिव वो देखने की जरूरत ही नहीं है, वो देखने की जरूरत नहीं। तो इस टाइप के क्वेश्चंस अगर आपको पूछे जाते हैं तो आपको ये सिलेक्शंस रूल यूज़ करना है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। मैं बहुत ही शॉर्ट ट्रिक्स के अंदर आपको बता रहा हूँ, कम टाइम के अंदर अगर आप ये कॉन्सेप्ट सीख लेते हो, कम टाइम के अंदर ये कॉन्सेप्ट अगर सीख लेते हो तो कभी भी आपके फोर मार्क्स इधर के उधर नहीं जाने वाले। चलो अप्लाई करेंगे थोड़ा सा क्वेश्चंस के अंदर, जैसे यहाँ पे दिया है डायटमिक टर्म्स, थोड़ा देखिएगा, है ना। डायटमिक टर्म्स आपको दिया है three P two three D, ठीक है। यहाँ पे दिया आपके मान के चलो टू और फोर, ठीक है, ये पहला वाला। Second three P two three F, ठीक है, और यहाँ पे दिया है two N three. Third option आपको दिया है three P two three D three, ठीक है, ये ऑप्शंस दिया है। फोर दिया है three S two three D three D. अब बोला कि which transition is the allowed, which transition is allowed, यहाँ पे कौन सा ट्रांजिशन अलाउड है, which transition is allowed, allowed, which atomic transition is allowed transition. तो लोग चेक करते हैं पहले मल्टीप्लिसिटी, मल्टीप्लिसिटी सेम है, चलिए ठीक है। एल वैल्यू यहाँ पे आती है वन, इसकी एल वैल्यू आती है आपकी टू, तो delta L is equal to plus minus one, चलो ये भी है, सही बात है, ठीक है। जे वैल्यू देखते हैं, जे क्या आ जाएगा यहाँ पे four minus two delta J is equal to plus minus two आ रहा है, या ये नहीं आ सकता इसलिए ये कैंसिल आउट हो गया, क्योंकि delta J is equal to plus minus one आना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए मल्टीप्लिसिटी सेम है, इसकी एल वैल्यू आ रही है वन और इसकी एल वैल्यू आ रही है थ्री, तो three minus one delta L is equal to plus minus two आ रहा है, इसका मतलब ये भी फॉरबिडेंट हो गया, प्लस माइनस वन आना चाहिए, ठीक है। मल्टीप्लिसिटी सेम है, इसकी एल वैल्यू आ रही है वन, पी के लिए एल वैल्यू वन, इसके लिए एल वैल्यू टू आ रही है, तो two minus one delta L is equal to plus minus one आ गया, मल्टीप्लिसिटी सेम है, ठीक है। Three minus two delta J जो आ रहा है वो भी आपका वन आ रहा है, बिल्कुल ये सारी कंडीशन को फॉलो कर रहा है, ठीक है। That's why this one is the allowed. Multiplicity same है, इसके लिए एल इज इक्वल टू होते हैं जीरो और इसके लिए एल is equal to to, तो two minus zero delta L is equal to कितना आ गया आपका प्लस टू, इसका मतलब ये फॉरबिडेंट। तो this types of question also ask your examination, जिसमें जे वैल्यू भी गिवन हो सकती है, जे वैल्यू भी आपको गिवन होगी। तो ये भी एक बड़ा ही बेहतरीन सा क्वेश्चन है जो आपको पूछा जाता है। और देखो आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन कैसे बनाए गए, देखिए क्वेश्चंस को दिया है allowed transition of atomic system, atomic system, atomic में ये आते हैं, डायटमिक में सिग्मा पाई डेल्टा, ठीक है। चलिए देखिए आराम से समझिए चीज़ों को, क्या दिया गया है पहले इसमें देखो, यहाँ पे आपको जे वैल्यू भी है, मल्टीप्लिसिटीज भी है, सारी चीज़ें हैं। देखिए पहले इसमें अगर हम बात करेंगे तो मल्टीप्लिसिटी सेम है, इसकी एल वैल्यू आ रही है आपकी थ्री, इसकी एल वैल्यू आ रही है टू, तो two minus three delta L is equal to plus minus one आ जाएगा, सही है, ठीक है। मल्टीप्लिसिटी भी सेम है, चलो कोई दिक्कत की बात नहीं। Four minus three delta J is equal to delta J is equal to plus minus one भी आ रहा है, यानी सारी कंडीशन को फॉलो करा है, ये आ सकता है। ये चेक करते हैं, मल्टीप्लिसिटी अलग है, हटा दो इसको, ठीक है। मल्टीप्लिसिटी सेम है, इसकी एल वैल्यू आती है थ्री, इसकी एल वैल्यू आती है वन, तो three minus one delta L is equal to plus minus two, तो चलिए चलो ये भी कैंसिल हो गया, ठीक है। यहाँ पे देखिए मल्टीप्लिसिटी सेम है, एल वैल्यू आ गई यहाँ पे थ्री, यहाँ पे एल वैल्यू आ गई टू, तो टू माइनस थ्री या three minus two delta L is equal to plus minus one, चलो ये आ सकता है, मल्टीप्लिसिटी सेम है, ठीक है। बट यहाँ पे four minus two delta J is equal to plus minus two आ रहा है, इस वजह से ये भी कैंसिल आउट हो चुका है।
That's which options are correct, first option. तो ये this types of questions also ask, ये आपको कोई नहीं बताएगा इतने डीप में कि जे वैल्यू भी, ये आपको ऊपर वाली पता होगी। मुझे बताना कि आप लोगों को जे वाला कॉन्सेप्ट पता था क्या, है ना, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना मुझे कि जे वाला जो कॉन्सेप्ट है ये पता था क्या, और इसकी बेस पर क्वेश्चन बनेंगे आपको। इसलिए आज का सेशन रखा मैंने, क्योंकि आने वाले दिसंबर एग्जामिनेशन में, गेट 25 एग्जामिनेशन में आपको ज़रूर ये देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। ये देखिए, चलो चलिए ये होमवर्क रख देता हूँ मैं आपका, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस होमवर्क है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर करिएगा, है ना। ये होमवर्क रखता हूँ आपका, अच्छे से देखिएगा, कमेंट बॉक्स में पुट करिएगा, ठीक है। चलिए ये देखिए, ये भी मैं होमवर्क रख देता हूँ आपके लिए, ठीक है। डायटमिक टर्म्स है तो मैंने क्या क्या बोला है आपको, यहाँ पे देखना है मल्टीप्लिसिटी, उसके बाद delta L is equal to zero और प्लस माइनस वन, उसके बाद क्या देखना है, जिरेट टू अनजिरेट, अनजिरेट टू रेट, है ना, ये सारी चीज़ें देखना है। तो ये दो क्वेश्चंस आपके होमवर्क्स में है, ठीक है। उम्मीद कर रहे हैं कि आपको ये 4 मार्क्स सीरीज़ में मज़ा आ रहा होगा, ठीक है। और मैं गारंटी लेता हूँ कि जो 4 मार्क्स सीरीज़ हम यहाँ पे लेकर आए हैं, इसमें, इसमें से ही आपको आने वाले एग्जामिनेशन में कॉन्सेप्ट देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। तो ऐसे कॉन्सेप्ट अगर आपको पसंद आते हैं तो कमेंट बॉक्स में पुट करिए, मैं और मैक्सिमम सेशंस लेकर आऊँगा इस चीज़ के, ठीक है। बट आ, आप लोगों की कंसिस्टेंसी चाहिए होगी, आप लोगों के आंसर मुझे चाहिए होंगे, बिकॉज मैं अगर वीडियो डाल रहा हूँ तो मुझे आपके आंसर एक्सपेक्टेड है, जो मैं होमवर्क करता हूँ उसको मैं एक्सपेक्ट करूँगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा आंसर करें, ठीक है, ठीक है। और अगर सेशन अच्छा लगता है तो लाइक बटन अपनी प्रेजेंटी को ज़रूर प्रेस करें, अपने नाम के आगे लिख दे भाई कि हाँ मैं प्रेजेंट हूँ सर, मैं आपके वीडियो देख रहा हूँ, मैं आपके वीडियो से बेनिफिट उठा पा रहा हूँ, तो एक्चुअली एक फीलिंग आएगा, चलो ऑफलाइन का फील फील करेंगे हम, है ना, कि चलो आप लोग वन टू वन इंटरेक्ट कर पा रहे हो मेरे साथ। वरना बात तो वही है कि वर्चुअल चल रहा है, वर्चुअली काम हो जाए, ऐसा ना हो, ठीक है। तो हमें सीखना है, हमें क्वालिफाइड भी होना है। चलिए फिर मिलते हैं अगले सेशन में। Thank you so much, happy learning, अपना ख्याल ज़रूर रखिए, बाय बाय।